इस वक्त दुनिया भर में सेमीकंडक्टर की डिमांड बढ़ रही है और इसकी आपूर्ति नहीं हो रही है। इसकी वजह कौन है? तो इसकी वजह सीधा सीधा है चीन। चीन जो सेमीकंडक्टर को लेकर काफी आगे बढ़ चुका है, उस उसने अब इस ग्लोबल सप्लाई को रोक रखा है। और जहां तक सेमीकंडक्टर की बात करें तो सेमीकंडक्टर इस वक्त दुनिया के जिस तरीके से तेल एक ऊर्जा का संसाधन है, उसी तरीके से सेमीकंडक्टर का हाल हो चुका है। ऐसे में अगर कोई जंग होती है या विकास की ही बातें होती है तो फिर दोनों ही क्षेत्र में सेमीकंडक्टर बहुत ज्यादा प्रभावित करने वाला है। अब इसे लेकर भारत ने एक बड़ा कदम उठाया और बड़ा कदम उठाकर एक बड़ा जुआ भी खेल लिया है। यहाँ पे अवसर है तो जुआ भी है। दरअसल ताइवान के साथ भारत मिल रहा है और मिलकर ताइवान अपनी एक यूनिट लगा रहा है। लेकिन क्या ताइवान भारत को फाइव नैनो टेक्नोलॉजी देगा और ताइवान के यूनिट लगाने से भारत को क्या फायदा होने वाला है? क्या ताइवान टेक्नोलॉजी का ट्रांसफर करेगा और किस तरीके से चीन को जवाब मिल रहा है? तो वहीं दूसरी तरफ इन सब के बीच में रूस और भारत की मीटिंग हुई। मोदी पुतिन के मीटिंग के बाद आखिर पुतिन ने क्यों भारत को चेतावनी जारी कर दी है और ये चेतावनी सचमुच सचमुच भारत के लिए बड़ा खतरा पैदा कर सकती है। जानेंगे इन खबरों को विस्तार से। 1960 का दौर चल रहा था जब भारत पहुंची थी कुछ अमेरिकी कंपनियां और उन्होंने कहा था कि उस वक्त सेमीकंडक्टर, वैसे आपको बता दे बहुत इनिशियल फेज में ही था, लेकिन उन्होंने ये कहा था कि हम यहाँ यूनिट्स लगाना चाहते हैं। लेकिन उस वक्त की सरकार और उस वक्त के लोगों के ऊपर एक अलग ही भूत सवार था और वो भूत समाजवाद का, कम्युनिस्टवाद का सवार था। जो मंत्रिमंडल वगैरह में सदस्य थे उन्होंने इस प्रस्ताव को इनकार कर दिया। जो अमेरिकी कंपनियां थी वो लौट गई, मलेशिया चली गई, इंडोनेशिया चली गई, अलग-अलग देशों में इन्होंने यूनिट स्थापित कर लिया। लेकिन अभी परिस्थिति क्या है? अभी परिस्थिति ये है कि हर चीज में सेमीकंडक्टर का इस्तेमाल किया जाता है और बहुत ज्यादा सप्लाई होता है इसका चीन के जरिए। हालांकि जहां सप्लाई होता है चीन के जरिए तो वहीं चौवन प्रतिशत मार्केट पर कब्जा अगर किसी का है तो वो ताइवान की जो नंबर वन कंपनी है टीएसएमसी उसका है। ताइवान की ये नंबर वन कंपनी चौवन प्रतिशत उत्पादन करती है सेमीकंडक्टर का और दुनिया भर के एक बड़े बाजार, बड़े मार्केट पर कब्जा रखती है। जिस तरीके से चीन के हालात बन रहे हैं और चीन सेमीकंडक्टर के सप्लाई को रोककर एक ग्लोबल चेन को ही रोकने की कोशिश कर रहा है, वैसे में भारत के लिए एक बड़ी अपॉर्चुनिटी आई है और भारत के लिए ये अपॉर्चुनिटी ताइवान के रूप में आई है। अब भारत भी सेमीकंडक्टर के क्षेत्र में आगे बढ़ना चाहता है, समय पर चेत गया है। क्योंकि अगर आज भारत नहीं चेता तो आप समझ लीजिए सेमीकंडक्टर इस तरीके से पूरा फैलेगा कि इसकी जरूरत के लिए फिर वही दूसरे देशों के सामने हाथ फैलाना होगा। इंपोर्ट के लिए जैसे हम तेल के लिए निर्भर रहते हैं, वैसे इसके लिए भी निर्भर रहना होगा। यही वजह है कि भारत ने और भारतीय सरकार ने अब छिहत्तर हजार करोड़ रुपए का प्लान सेमीकंडक्टर के लिए लॉन्च किया है, ताकि सेमीकंडक्टर की मैन्युफैक्चरिंग अपने ही घर में शुरू की जा सके। अब इसमें सबसे बड़ा फायदा ये हो रहा है कि ताइवान अपनी यूनिट भारत में लगाने को तैयार हो गया है और भारत सरकार से इसकी बातचीत चल रही है। लेकिन क्या इसका मतलब ये है कि ताइवान अपनी टेक्नोलॉजी ट्रांसफर कर देगा? तो आपको बता दें, ऐसा इस वक्त तक तो नहीं हुआ है। ताइवान अपनी टेक्नोलॉजी जल्दी ट्रांसफर करेगा भी नहीं। इसका अंदाजा आप ऐसे लगाइए कि जिस चीज का उन्हें महारत हासिल है और दुनिया के चौवन प्रतिशत मार्केट पर कब्जा है, वो क्या अपना कंपटीटर खड़ा कर करके अपने पैर पर कुल्हाड़ी मारेंगे? ऐसे में ये इस वक्त तो टेक्नोलॉजी ट्रांसफर करने वाले नहीं है। और दूसरी सबसे बड़ी बात है कि इस वक्त जो टेक्नोलॉजी बहुत ज्यादा डिमांड में है सेमीकंडक्टर के मामले में, वो है फाइव नैनो टेक्नोलॉजी, और जो ताइवान देगा नहीं। तो फिर भारत को फायदा क्या होगा? तो आपको बता दें, भारत में ये यूनिट होगी, इससे भारत को यही फायदा होगा कि सेमीकंडक्टर की जो आपूर्ति रुक जाती है, जो चीन वगैरह की वजह से रुकती है, वो चीज भारत को फेस नहीं करनी पड़ेगी। भारत के जितने भी औद्योगिक क्षेत्र हैं उन्हें आसानी से सेमीकंडक्टर मुहैया हो जाएगा। वैसे आपको बता दें, ताइवान ने एक यहाँ और एक पहले अमेरिका में एरिजोना में अपने यूनिट स्थापित किए हैं, यानी भारत में अगर हो जाता है तो ये दूसरा उनका यूनिट होगा। खैर, जहाँ भारत इस क्षेत्र में एक बड़ा जुआ भी लगा रहा है, इसलिए जुआ लगा रहा है कि कल की डेट में अगर ताइवान पर कब्जा कर लिया चीन ने, तो ये जो कंपनी है ये कंपनी भी चीन की हो जाएगी। खैर, ये तो है कल की बात, पर अभी आज के दिनों में आखिर रूस ने रूस ने क्यों भारत को चेतावनी जारी कर दी है? तो आपको बता दें, रूस की चेतावनी न सिर्फ डराने वाली है बल्कि भारत को सचेत करने वाली भी है, भारत को आगाह करने वाली है कि आने वाले समय में क्या होने वाला है और क्या प्लानिंग चल रही है सऊदी अरब और ओपेक देशों के बीच। क्योंकि आपको बता दें, ओपेक प्लस जो संस्था है उसमें रूस भी उसका मेंबर है। वैसे सऊदी अरब और रूस के बीच में कभी पटती नहीं है, दोनों ही तेल के दामों को लेकर खेल खेला करते हैं। लेकिन महामारी के बाद ये खेल और भी ज्यादा बढ़ गया है। महामारी के समय इन ओपेक देशों को बड़ा झटका लगा था जब इनके तेल की खपत हो गई थी बंद। लेकिन अब कहा यह जा रहा है कि 2022 तक ही ये महामारी चलेगी, 2022 के बाद सब कुछ ठीक ठाक हो जाएगा, फिर दुनिया उसी तरह की हो जाएगी। अब जैसे जैसे अर्थव्यवस्था कुछ कुछ देशों की खुल रही है, वैसे वैसे ओपेक प्लस देश लालची होते जा रहे हैं और इस लालच का असर ये हो रहा है कि कच्चे तेलों का दाम भी बढ़ रहा है और जो फाइनली रिफाइन होकर आ रही है उन तेलों का दाम भी बढ़ रहा है। भारत जैसे देश में भी पेट्रोल डीजल के दाम कई कारणों से बढ़े हुए हैं, पर अब दिक्कत ये है कि ओपेक और ये जो ओपेक प्लस है इनके बीच कुछ प्लानिंग चल रही है। इस प्लानिंग को लेकर रूस ने भारत को चेताया है कि भारत समय रहते संभल जाए, अगर नहीं संभला तो भारत को बहुत बड़ी मुश्किल का सामना करना पड़ सकता है और ऐसा हो सकता है कि भारत में पेट्रोल और डीजल की कीमत छह सौ रुपए प्रति लीटर तक पहुंच जाए। आखिर ऐसा क्या हो रहा है तो आपको बता दें, रूस के अनुसार ओपेक देश में कोई नियम इस वक्त चल नहीं रहा है और अपने तेल और कच्चे माल का दाम बढ़ाने के लिए ये देश अब अलग-अलग टेक्निक का इस्तेमाल कर रहे हैं। इस अलग-अलग टेक्निक का असर ये होगा कि आशा के विपरीत बहुत ज्यादा हो जाएगा। जैसे कि माना जा रहा है कि भविष्य में 380 डॉलर प्रति बैरल हो जाएगा तेलों का दाम, वो भी कच्चे तेलों का दाम, जो आप समझ लीजिए रिफाइन होने के बाद मार्केट तक आते आते किस हालात में पहुंच जाएंगे। ऐसे में भारत को चेता रहा है रूस कि परिस्थितियों को देखो, आप आप एक तेल उत्पादक देश नहीं हो, ऐसे में आप मुश्किल में फंस जाओगे। बेहतर ये होगा कि आप ऊर्जा के अलग-अलग संसाधनों जैसे कि सोलर एनर्जी हो गया या गैस पाइपलाइन हो गई या और कुछ हो गया, उस पर मूव कर जाओ। जितनी जल्दी मूव कर जाओगे उतनी ही जल्दी आपके लिए बेहतर होगा, क्योंकि ओपेक प्लस जो प्लानिंग कर रहे हैं वो प्लानिंग आने वाले दिनों में भारी पड़ेंगे। वैसे ये दो देश ही आपस में उठा-पटक करते रहते हैं, पर रूस ने भारत को चेतावनी जारी करके जहां एनर्जी सेक्टर में निवेश को लेकर भी बढ़ावा देने की बात कह दी है। वैसे आपको क्या लगता है, रूस अपनी जगह पर सही है? comment कर अपनी राय जरूर बताएं। जल्द मिलते हैं अगले वीडियो में नई खबर के साथ।